नमस्कार दोस्तों, मैं अंकित वर्मा एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि आज की इस वीडियो में मैं आपको आज 20 मई 2021 की हिमाचल प्रदेश की आज की जो है सभी टॉप टेन ताज़ा खबरों की जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। तो वीडियो पर एंड तक बने रहिए। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है वो साथ में बेल आइकन को दबा लें ताकि आप तक मेरी हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जो है शुरू करते हैं। शुरू करते हैं आज की टॉप टेन ताज़ा खबरें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं आपके सामने जो पहली न्यूज़ है आज की कि हिमाचल प्रदेश में एक दिन में जो है साठ और कोरोना संक्रमितों की मौत हुई है और तीन हज़ार पचास नए पॉजिटिव जो है केस आए हैं, जाने सक्रिय केस। तो प्रदेश में जो है कुल कोरोना संक्रमितों का आंकड़ा एक लाख सत्तर हज़ार जो है चौहत्तर पहुंच गया है। इनमें से अब तक जो है एक लाख बत्तीस हज़ार चार सौ छः जो है संक्रमित ठीक हो चुके हैं। सक्रिय केस जो हैं अब पैंतीस हज़ार एक सौ चौबीस हो गए हैं। अगली न्यूज़ आपके सामने कि कैबिनेट बैठक, सीएम जयराम बोले कोरोना की स्थिति पर निर्भर करेगा कर्फ्यू बढ़ाने का फैसला। तो मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने कहा कि कोरोना कर्फ्यू बढ़ाने का फैसला जो है संक्रमण की स्थिति पर निर्भर करेगा। लुहणू में जो है पत्रकारों से अनौपचारिक बातचीत में उन्होंने कहा कि कोरोना के ताज़ा हालात को देखने के बाद ही 24 मई को प्रस्तावित कैबिनेट में कर्फ्यू बढ़ाने पर जो है फैसला लिया जाएगा। अगली न्यूज़ आपके सामने कि सर्वर डाउन होने से ठप रही बायोमेट्रिक मशीनें, राशन लेने लौटे बेरंग लौटे हजारों लोग। तो आगे बताया है कि कोरोना कर्फ्यू में ढील के बीच प्रदेश के कई जिलों में सस्ते राशन की दुकानों में बायोमेट्रिक मशीनें ठप हो गई। इससे हजारों लोगों को परेशानी को जो है सामना करना पड़ा। काफ़ी इंतजार के बाद भी जब मशीनें नहीं चली तो लोगों को निराश होकर घर लौटना पड़ा। अगली न्यूज़ आपकी कि रोहतांग दर्रा में गिरे बर्फ़ के फाहे, हिमाचल में तेईस मई तक खराब रहेगा मौसम। तो हिमाचल प्रदेश में तेईस मई तक जो है मौसम खराब रहने का पूर्वानुमान है। गुरुवार को प्रदेश के मैदानी और मध्यम ऊंचाई वाले क्षेत्रों के लिए येलो अलर्ट जारी किया है। इस दौरान कांगड़ा, कुल्लू, मंडी, शिमला, सोलन, सिरमौर और किन्नौर में तूफान की चेतावनी दी गई है। अगली न्यूज़ आपकी शिमला, गंभीर बीमारियों या अस्पताल में भर्ती मरीज कोरोना टीके के लिए करें चार से आठ सप्ताह का इंतजार। तो कोरोना से पीड़ित व्यक्ति स्वस्थ होने के बाद तीन महीने तक वैक्सीन नहीं लगवा सकते। गंभीर बीमारियों से ग्रस्त या अस्पताल में भर्ती मरीजों को भी या आईसीयू की आवश्यकता वाले मरीजों को कोविड का टीका लगाने के लिए चार से आठ हफ्ते का इंतजार करना होगा।
अगली न्यूज़ आपकी कि शिमला में एक सौ बीस रुपये प्रति किलो बिका रेड ब्यूट प्लम बागवान गदगद। तो हिमाचल की राजधानी शिमला शिमला की भट्टा कोफर फल मंडी में बुधवार को रेड ब्यूट जो है किस्म का प्लम एक सौ बीस रुपये प्रति किलो के दाम पर बिका। बढ़िया क्वालिटी और अच्छे साइज़ के चलते रेड ब्यूट प्लम को यह दाम मिले। अगली न्यूज़ आपकी कि कोरोना से हिमाचल के लघु उद्योगों में साठ फ़ीसदी गिरा उत्पादन। तो कोरोना की दूसरी लहर लघु कुटीर और सूक्ष्म उद्योगों पर भारी पड़ रही है। उद्योगपतियों का दावा है कि एमएसएमई सेक्टर की औद्योगिक इकाइयों में साठ फ़ीसदी तक उत्पादन जो है कम हो गया है। अगली न्यूज़ आपकी शिमला से कि डोडरा कुआर क्षेत्र की पाँच पंचायतों में इंटरनेट सुविधा नहीं, विद्यार्थियों की ऑनलाइन पढ़ाई प्रभावित। तो कोरोना कर्फ्यू के चलते हिमाचल प्रदेश सरकार ने स्कूल और कॉलेज बंद कर ऑनलाइन कक्षाएँ करवा दी हैं, लेकिन प्रदेश के कुछ क्षेत्र ऐसे भी हैं जहां या तो इंटरनेट नहीं है या फिर सिग्नल कम, काफ़ी कम है। कुछ पंचायतें तो ऐसी है जहां कहीं भी इंटरनेट की सुविधा नहीं है। अगली न्यूज़ आपकी, कोरोना कर्फ्यू कुल्लू के भुंतर में मात्र तीन रुपये किलो तक बिक रही बंद गोभी। तो कोरोना कर्फ्यू के चलते राज्य से बाहर सब्जियों की सप्लाई ना हो पाने के कारण दाम बहुत गिर गए हैं। हिमाचल प्रदेश की कुल्लू जिले की भुंतर सब्जी मंडी में बंद गोभी मात्र तीन रुपये किलो के भाव से बिकी। इससे किसानों को भारी नुकसान हो रहा है। अगली न्यूज़ आपकी मंडी से कि मछली मारने के लिए कर दी ब्लास्टिंग, साठ घरों में दरार है। तो हिमाचल प्रदेश की मंडी जिले के लड़भड़ोल क्षेत्र की ग्राम पंचायत ऊटपुर के साड़ा पतन में ब्यास पर निर्माणाधीन आधुनिक तकनीक से बनने वाले पुल के समीप निजी कंपनी के कर्मचारियों की ओर से की गई ब्लास्टिंग से कई रिहायशी घरों में जो है आई दरारें जो है आ गई। अगली न्यूज़ आपकी ऊना, बिना पर्ची दवा बेचने पर पाँच विक्रेताओं के जो है लाइसेंस निलंबित। तो बिना डॉक्टर की पर्ची के एंटी कोविड दवाएँ बेचने वाले दवा विक्रेताओं पर हिमाचल प्रदेश के ऊना जिले प्रशासन ने जो है शिकंजा कसा है। प्रशासन ने बुधवार को ऐसे पाँच पाँच जो है दवा विक्रेताओं के लाइसेंस दो दिन के लिए जो है सस्पेंड कर दिए, जो बिना डॉक्टर की पर्ची के कोरोना की दवा बेच रहे थे। अगली न्यूज़ आपकी कि सीएम जयराम बोले, हिमाचल में 1500 से 5000 के बिस्तरों की क्षमता। तो मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने हिमाचल प्रदेश के धर्मशाला में कोविड नाइन्टीन की स्थिति की समीक्षा बैठक में कांगड़ा जिले में कोविड से होने वाली मौतों की संख्या में बढ़ोतरी पर चिंता जताई। कहा कि होम आइसोलेट गंभीर मरीजों को तुरंत स्वास्थ्य संस्थानों में शिफ्ट किया जाए। कहा कि सरकार ने प्रदेश में कोविड मरीजों के लिए बिस्तरों की क्षमता 1500 से बढ़ाकर जो है 5000 कर दी है।
अगली न्यूज़ आपकी कि सेना में लेफ्टिनेंट बने बंगाणा के मुकुल क्षेत्र में खुशी का माहौल। तो उपमंडल की ग्राम पंचायत मछाली की डॉक्टर दिव्या धीमान के बाद उनके भाई मुकुल धीमान भी भारतीय सेना में लेफ्टिनेंट बन गए हैं। मुकुल धीमान ने पुणे से मेडिकल कोर में लेफ्टिनेंट कमीशन प्राप्त किया है। मुकुल धीमान के पिता जयवीर मेडिकल प्रोफेशन और माता उषा देवी बीमा कंपनी में सहायक प्रबंधक हैं। अगली न्यूज़ आपकी कि मशहूर लेखक रस्किन बॉन्ड ने मनाया सतासीवां जन्मदिवस, अपनी जन्मस्थली कसौली को किया याद। तो अंग्रेजी बाल साहित्य में अभूतपूर्व काम करने वाले रस्किन बॉन्ड हिमाचल प्रदेश के सोलन जिले के कसौली में पैदा हुए और शिमला के बिशप कॉटन स्कूल में पढ़े हैं। अगली न्यूज़ आपकी कि लड़ेंगे कोरोना से, कोरोना मरीजों के लिए तीन कांग्रेस विधायकों ने दी पाँच एंबुलेंस। तो हिमाचल प्रदेश कांग्रेस के तीन विधायकों ने कोरोना संक्रमित मरीजों की मदद के लिए जो है पाँच एंबुलेंस जो है उपलब्ध करवाई हैं। विधायक इंद्रदत्त लखनपाल ने अपने विधानसभा क्षेत्र में कोरोना मरीजों को लाने और ले जाने के लिए एंबुलेंस दी है। अगली न्यूज़ आपकी, नेर चौक कोविड अस्पताल में तीन और मौतें, बिलासपुर और मंडी के संक्रमितों ने तोड़ा दम। तो डेडिकेटेड कोविड अस्पताल नेर चौक में जो है तीन और कोरोना संक्रमित लोगों की मौत हो गई है। इनमें एक बिलासपुर और दो मंडी जिला के रहने वाले थे। नेर चौक में बुधवार को बिलासपुर जिला के नैना देवी क्षेत्र के उनहत्तर वर्षीय व्यक्ति की मौत हो गई। इसके अलावा मंडी जिले के लसरोहा सदोल क्षेत्र की उनासी वर्षीय महिला की मंगलवार देर रात पौने दस बजे के करीब मौत हो गई। इन्हें सोलह मई को उपचार के लिए आइसोलेशन वार्ड में भर्ती किया गया था। अगली न्यूज़ आपकी कि राशन लेने उमड़ी भीड़ ने उड़ाई नियमों की धज्जियाँ, एक वार्ड को बुलाया था, पहुँच गए सभी। तो गरली से न्यूज़ है कि ब्लॉक खंड परागपुर के अंतर्गत डाडासीबा में जो है लोग कोविड गाइडलाइन की धज्जियाँ उड़ाते दिखे। कृषि सहकारी सभा समिति डिपो के बाहर जो है सैकड़ों लोगों की भीड़ जमा हो गई। उधर कुछ लोगों का कहना है कि इस संकट की घड़ी में राशन लेने वालों को वार्ड स्तर पर ग्रुप में बुलाए ताकि संक्रमण से बचा जा सके। हालाँकि सभा सचिव व पंचायत प्रधान ने बताया कि डाडासीबा के तमाम लोगों को मंगलवार को ही बता दिया था कि केवल एक वार्ड नंबर एक के लोगों को ही राशन मिलेगा, लेकिन कुछ लोग अनावश्यक ही चले आए। अगली न्यूज़ आपकी कि कांगड़ा में बढ़ते कोरोना मामलों पर एक्शन मोड में सीएम जयराम, धर्मशाला में हुई हाई लेवल मीटिंग। अगली न्यूज़ आपकी कि घर से भागा कोरोना संक्रमित उप प्रधान पुलिस ने पकड़कर पहुंचाया कोविड केयर सेंटर। तो बिलासपुर से ये न्यूज़ है। अगली न्यूज़ आपकी कि कोरोना पॉजिटिव मृतकों का दाह संस्कार करने वाले भाइयों को राज्यपाल ने दिया प्रशंसा पत्र। तो राज्यपाल बंडारू दत्तात्रेय ने कोरोना महामारी में 500 से अधिक मृतकों का दाह संस्कार करने वाले कांगड़ा जिले के दो भाइयों संजीव कुमार और राजीव कुमार के जज्बे को सलाम किया है। उन्होंने पंजाब केसरी में प्रकाशित खबर के आधार पर दोनों भाइयों को प्रशंसा पत्र भेजा है।
अगली न्यूज़ आपकी कि हिमाचल में फिर बढ़ सकता है कोरोना कर्फ्यू, मुख्यमंत्री ने 24 को बुलाई मंत्रिमंडल की बैठक। अगली न्यूज़ आपकी कि ब्लैक फंगस को लेकर आईजीएमसी प्रशासन अलर्ट, चार डॉक्टरों की कमेटी बनाई। अगली न्यूज़ आपके सामने कि संकट की घड़ी में मदद की बजाय अपनी राजनीति चमकाने का कार्य कर रहे कांग्रेस नेता त्रिलोक जामवाल। अगली न्यूज़ आपकी कि हमीरपुर में कोरोना से तीन की मौत, दो सौ लोग जो है पॉजिटिव आए हैं। कोरोना कर्फ्यू तोड़ने वालों की अब खैर नहीं, ड्रोन से रखी जा रही नज़र, काटेगा चलान। तो हमीरपुर में कोरोना कर्फ्यू के उल्लंघन के बढ़ते मामलों के बाद अब एसपी कार्तिकेयन गोकुल चंद्रेन ने खुद कमान संभालते हुए ड्रोन के माध्यम से शहरवासियों पर नज़र रखने की मुहिम शुरू की है। अगली न्यूज़ आपके सामने कि लोग कोरोना महामारी से त्रस्त, मोदी सरकार महँगाई बढ़ाने में व्यस्त, राजेंद्र राणा। अगली न्यूज़ आपकी कि चंबा में सौतेले बाप की करतूत नाबालिग बेटी से के साथ की हैवानियत की हदें पार। तो हिमाचल प्रदेश की डिस्ट्रिक्ट चंबा से न्यूज़ है कि चंबा ज़िले में एक नाबालिग लड़की के साथ दुष्कर्म का मामला सामने आया है। आरोपी लड़की का सौतेला पिता है। पुलिस ने आरोपी को गिरफ़्तार कर लिया है और मुकदमा दर्ज कर जो है मामले की जाँच शुरू कर दी है। अगली न्यूज़ आपकी कि कोरोना संक्रमित बुज़ुर्ग की मौत कोरोना प्रोटोकॉल के तहत अंतिम संस्कार। तो चुवाड़ी से ये न्यूज़ है। अगली न्यूज़ आपकी कि कोरोना कर्फ्यू में सवारियाँ लेकर बिहार जा रही बस पकड़ी, आरटीओ ने काटा चालान। तो ऊना से ये न्यूज़ है। अगली न्यूज़ आपकी कि मार्केट खोलने को लेकर व्यापारियों में उभर मतभेद, व्यापार मंडल अध्यक्ष भी बयान से पलटे। अगली न्यूज़ आपकी कि कोरोना कर्फ्यू का सरेआम हो रहा उल्लंघन, मारकंडा नदी में मौज मस्ती कर रहे युवा। अगली न्यूज़ आपकी कि सिरमौर में कोरोना संक्रमण ने ली तीन साल के मासूम की जान। अगली न्यूज़ आपकी कि कोरोना काल में किसान निशा कर रही लाखों की कमाई, बेरोजगारों के लिए पेश की मिसाल। अगली न्यूज़ आपकी कि कोरोना कर्फ्यू के बीच भंडारे का आयोजन पड़ा महँगा, पुलिस ने आयोजक को दबोचा। तो ये न्यूज़ है आपकी बी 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 एन से। तो दोस्तों ये थी आज 20 मई 2021 की हिमाचल प्रदेश की आज की सभी टॉप टेन ताज़ा खबरें। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और Ankit Verma और HP notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि अब तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।